जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। बॉलीवुड में इस समय जो बहार चल रही है वो फ्लॉप की बहार कही जाएगी। क्यों? क्योंकि कई सारे ऐसे एक्टर्स हैं जो कि बड़े-बड़े नाम होने के बावजूद भी अपनी मूवीज़ को चला नहीं पा रहे हैं, या यूँ कहें कि दर्शक उनकी मूवीज़ को देखने के लिए थिएटर तक जा नहीं रहे हैं। दरअसल ये जो इतना बड़ा शिफ्ट इस समय देखने को मिल रहा है, इसमें एक बड़ा कारण ये बताया जा रहा है कि आज के डेट में जो दर्शक हैं वो कंटेंट को प्रेफरेंस देने लगे हैं। नाम बड़े और दर्शन छोटे वाली बात उनको समझ में आ चुकी है। तो ऐसे में जो कपूर खानदान, खान खानदान, जो खानदान चले आते हैं बॉलीवुड में, कहीं ना कहीं इन सभी के सितारे अब गर्दिश में दिखाई पड़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको व्यापक तौर पर वो दर्शक नहीं मिल पा रहे हैं जो उनको कभी मिला करते थे। तो ऐसे में क्यों इन स्थापित खानदानों का बॉलीवुड में बंटधार होता जा रहा है, उसी बारे में हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में। बॉलीवुड में खान सितारों के उदय के साथ साथ इंडस्ट्री की तमाम चीज़ें बहुत तेज़ी से बदल गई। एक्टर की हैसियत अचानक से बॉलीवुड में इतनी बढ़ गई कि वो सब कुछ तय करने वाली पोजीशन में आ गए। फिल्म की कहानी कैसी होगी, किरदारों का काम क्या होगा, कौन गायक संगीतकार होगा, गाने के बोल क्या होंगे, किसके हिस्से कौन सा संवाद आएगा, किसका रोल कितना बड़ा होगा, कौन हीरोइन होगी, कौन डायरेक्टर होगा, डायरेक्टर को शूट कैसे करेगा, किसके रोल में कितनी काट छांट होगी, फिल्म के लाभ में हीरो का कितना शेयर होगा और सिनेमाघरों में किसकी फिल्म को कितनी स्क्रीन्स मिलेंगी, सब कुछ दो तीन सितारे तय करने लगे। यहाँ तक कि राज कपूर, दिलीप कुमार, देवानंद, राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन जैसे सुपर सितारे भी जब अपने स्टारडम के पीक पर थे, फिल्म इंडस्ट्री में अभिनेताओं की भूमिकाएं एक दायरे में ही नजर आती थी। मनमानियां इस कदर बढ़ गईं कि बॉलीवुड के सितारे फिल्म उद्योग से अलग एक सामाजिक राजनीतिक चीज़ों को डील करने लगे। भारत को किसके साथ व्यापार करना चाहिए, किसके साथ नहीं, भारतीय सेना को क्या करना चाहिए, भारतीय राजनीति के मुद्दे क्या होने चाहिए और यहाँ तक कि भारतीय सरकारों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं, ये भी सलाह कुछ सुपर सितारे देने लगे। भारतीय समाज कैसा हो ये भी निर्धारित करने लगे। पिछले तीन दशक में अनगिनत बयान हैं जिसे रिकॉर्ड के तौर पर दर्ज किया जा सकता है। खान सितारों का करीब करीब ढाई दशक एक छत्र राज रहा, लेकिन पहले शाहरुख खान, इसके बाद आमिर खान ने जिस तरह से मोदी राज आने के बाद मोर्चा संभाला और अपने स्टारडम के सहारे दुनिया भर में भारत की छवि दूषित करने के लिए असहिष्णुता जैसे घटिया डिबेट खड़ी की, उसने पहली बार संगठनात्मक रूप से लोगों को बॉलीवुड के खिलाफ चौकन्ना कर दिया कि यार ये अचानक से लोग क्या बकवास कर रहे हैं। दरअसल समाज ने जबरदस्त विरोध किया तो उसका असर ये रहा कि दोनों को अपने बयानों के लिए वापस लेकर उनको माफी मांगनी पड़ी, मगर बॉलीवुड की फितरत खत्म नहीं हुई, वो जारी रही। हालांकि कोविड के दौरान सुशांत सिंह राजपूत की आकस्मिक मृत्यु के बाद बॉलीवुड में नेपोटिज्म यानी एक तरह से आ, मतलब वो भाई भतीजावाद जो होता है ना, इसके खिलाफ जबरदस्त गुस्सा नजर आया। बॉलीवुड बॉयकॉट की लहर चढ़ पड़ी। उस तो बहस के बाद बॉलीवुड में अब तक न जाने कितने खान, कपूर, जौहर, चोपड़ा निपट चुके हैं, जो खरीदे गए स्टारडम के नशे में इस कदर चूर थे कि उनकी सार्वजनिक बदतमीजियां आम हो चुकी थी। लोगों ने बॉलीवुड विरोध में दक्षिण का हाथ पकड़ा और साबुन का झाग बैठ गया। अब वही कपूर वही खान मिन्नतें करते दिख रहे हैं, निर्देशकों से गिड़गिड़ा रहे हैं और अपनी फिल्मों में उन्हें ले लें तो एक हिट मिल जाए इस बात की मिन्नतें भी करते दिखाई दे रहे हैं।
फ्लॉप्स ने स्टारडम का हैंगओवर कुछ ऐसा खत्म किया कि सितारों ने अपनी फीस तक घटा ली, प्रॉफिट शेयरिंग तक पर पुनर्विचार करने को तैयार हो गए। और तो और आमिर खान जैसे सुपर सितारे जो या फिर यूं कहें जो खुद को परफेक्शनिस्ट तक कहने लगे थे, उनसे जुड़ी खबरें आ रही हैं कि बदले हालात में बतौर अभिनेता करियर बचाए रखने भर के लिए जूनियर एनटीआर के साथ सपोर्टिंग भूमिका तक करने के लिए तैयार हो गए। केजीएफ फेम प्रशांत नील ये फिल्म बना रहे हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि उन्होंने एक्टिंग से ब्रेक लेकर सार्वजनिक घोषणा तक कर डाली थी, लेकिन वो इस समय एनटीआर के साथ काम करना चाहते हैं। इससे समझ में आ सकता है कि आमिर के मन में सफलता को लेकर इस समय क्या चल रहा है। कार्तिक आर्यन के साथ भूल भुलैया टू जैसी ब्लॉकबस्टर बनाने वाले अनीस बाजमी के घर शाहिद कपूर एक दिन पहुंच गए और उनके ऑफिस के बाहर भी पाए जा रहे हैं। असल में भूल भुलैया टू के बाद अनीस बाजमी एकता कपूर के निर्माण में एक और फिल्म करने वाले थे। भनक लगते ही शाहिद कपूर उनके पीछे पड़ गए। चर्चाएं तो यहाँ तक हैं कि बॉलीवुड के तमाम रोशन कपूर सिंह अनीस के साथ फिल्म करके एक अदद हिट की तलाश कर रहे हैं। हालांकि शाहिद को फिल्म मिल गई। शाहिद जो कि आमतौर पर एक फिल्म के लिए 35 से 50 करोड़ तक लिया करते थे, जर्सी जैसी सुपर फ्लॉप देने के बाद महज 25 करोड़ में फिल्म कर रहे हैं। दूसरे तमाम एक्टर निराश हैं, उन्हें फिल्म नहीं मिली। कहा तो यह भी जा रहा है कि तमाम एक्टर्स के नाम भर से अब निर्माता बच रहे हैं, बॉलीवुड में उनकी साख बची नहीं है। बड़ा सवाल भी है, जब से 50 से 100 करोड़ की फीस लेने वाला एक्टर अगर अपने बूते सिनेमाघरों तक दर्शक नहीं ला पा रहा हो तो कोई निर्माता आखिर कैसे उनके साथ फिल्म बनाएगा। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह भी है कि निर्माता सिर्फ और सिर्फ मुनाफा कमाने के लिए मूवी बनाता है, कोई चैरिटी करने के लिए नहीं। अब वो एक हार चुके एक्टर को मोटी फीस क्यों ही देगा, वो ही प्रॉफिट में भी हिस्सा देगा और बदले में तगड़ा नुकसान झेले। मतलब निर्माता तमाम ऐसे चेहरों से अब बचने लगे हैं। वैसे बॉलीवुड में कई सुपर सितारों की अकलें ठिकाने लग चुकी है, बावजूद इसके अभी भी तमाम की ऐठन खत्म नहीं हुई है और वो नेगेटिव माहौल में भी पॉजिटिविटी बनाकर जिंदा रहने का राजनीतिक नारा उछालने से बाज नहीं आ रहे। एक अदद सफलता के लिए बॉलीवुड के सितारे कितने मरे जा रहे हैं, हाल ही में इसका मजेदार एग्जाम्पल देखने को मिला। असल में हेरा फेरी का तीसरा पार्ट बन रहा है। कम फीस और भूल भुलैया टू में कार्तिक आर्यन की ब्लॉकबस्टर सफलता को देखकर निर्माताओं ने कार्तिक आर्यन को साइन कर लिया। बात akshay kumar से भी चल रही थी, लेकिन निर्माताओं को कार्तिक ज्यादा बेहतर लगे। कार्तिक के साइन होने की बातें जब सामने आई तब अक्षय ने सार्वजनिक रूप से चीजों को लेकर बयान दिए। आमतौर पर हाल फिलहाल उन्हें ऐसा करते कभी देखा नहीं गया। इससे पता चलता है कि एक कामयाब फ्रेंचाइजी यानी सफलता के लिए अक्षय जैसे एक्टर भी आज की तारीख में कितने परेशान हैं। चर्चा में तो ये भी रहा कि अक्षय ने अपनी फीस और प्रॉफिट शेयरिंग तक कम कर दी, पर निर्माता माने नहीं। अक्षय की लाइन लगाकर चार से पांच फिल्में फ्लॉप हुई। गलती सिर्फ एक कि जब कश्मीर फाइल्स पर समूचे देश में माहौल बना, वे भी फिल्म के पक्ष में कुछ खुलकर कहने से बचते ही नजर आए। बहरहाल आगे क्या होगा कुछ तय नहीं है, मगर बॉयकॉट बॉलीवुड ट्रेंड ने सितारों का हैंगओवर तो लगभग खत्म कर दिया है। पठान अगर गलती से भी फ्लॉप हो गई तो ये माना जा सकता है कि बॉलीवुड के तमाम सितारों की ऐठन लंबे वक्त के लिए ठंडी पड़ जाएगी। मतलब पठान को लेकर इस समय जो एक पूरा का पूरा तबका है वो इसीलिए पैनी निगाह गड़ा कर बैठा हुआ है क्योंकि आमिर खान की मूवी जब फ्लॉप हुई थी तब लोगों का कहीं ना कहीं कहना था कि भाई मूवी के कंटेंट में दम नहीं था। लेकिन पठान में वो सभी चीज़ें, वो सभी एलिमेंट्स मौजूद हैं जो कि एक मूवी को मास एंटरटेनिंग मूवी बनाते हैं।
तो ऐसे में अगर यहाँ पर गलती से शाहरुख खान के पठान को वो कलेक्शन नहीं मिला जो वो चाह रही है, तो ऑब्वियस ही बात है यहाँ पर लोगों के दिमाग भी ठनक जाएंगे और कई सारे बड़े-बड़े सितारों के जो गले हैं वो भी सूख जाएंगे। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।